अगेन एंड अगेन आ चुके हैं हम आपके लिए लेकर बेहतरीन वेबसाइट्स। वीडियो को आप लास्ट तक देखें। मेरा नाम है शुभम अग्रवाल और आप देख रहे हैं cyber Baba यूट्यूब चैनल। यहाँ पर मैं आपका थोड़ा सा समय लेने के लिए माफ़ी चाहता हूँ, बट मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमें इंस्टाग्राम पर ज़रूर फॉलो करें। वहाँ पर भी हम बेहतरीन रील्स को अभी अपलोड कर रहे हैं। यूआरएल यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, साथ ही साथ क्यूआर कोड भी है। इस लिस्ट की हमारी जो सबसे पहली website है वह है टोस्टडीआर डॉट ओ आर जी। देखिए, कई बार होता क्या है कि आप जब किसी website पर अकाउंट बनाते हैं तो आपको यह जानकारी नहीं होती कि वह आपसे क्या-क्या इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हैं। प्राइवेसी पॉलिसी को आप रीड नहीं करते, सीधा आप टिक करते हैं। तो यह website आपकी मदद करेगी आपको प्राइवेसी पॉलिसी को शॉर्ट में समझाने के लिए। जैसे कि अगर हम बात करें विकीपीडिया की, तो विकीपीडिया का जो ग्रेड है वह है बी। डकडकगो की बात करें तो यह एक सर्च इंजन है और उसका जो ग्रेड है वह है ए। जैसा कि यहाँ पर आप देखेंगे this service does not track you, मतलब अगर आप इस पर ब्राउज करते हैं तो यह आपको ट्रैक नहीं करते, जो कि बिल्कुल ही सत्य है। अगर हम बात करें यूट्यूब की, तो यहाँ पर आपकी ब्राउजिंग हिस्ट्री को कैप्चर किया जाता है, कुकीज़ को लिया जाता है एडवर्टाइजमेंट के लिए, और यहाँ पर बहुत सारी पॉलिसीज़ हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि शॉर्ट में आप इन्हें रीड कर सकें कि पर्टिकुलर किस website ने आपसे किस डेटा को कलेक्ट किया है या कौन सी इन्फॉर्मेशन पर आपने एग्री किया है, शॉर्ट में आप इस website के माध्यम से चेक कर सकते हैं। बात करेंगे इस लिस्ट की हम नेक्स्ट website की, जो कि है स्पीड राइट डॉट कॉम। देखिए, डेटा को यहाँ से कॉपी करना और फिर इसे स्मार्ट तरीके से यूज़ करना इस website का यही काम है। आप पर्टिकुलर किसी भी पैराग्राफ को यहाँ से कॉपी कर सकते हैं और उसे बिल्कुल एक नए फॉर्म में रिसाइज कर सकते हैं। अगर आप किसी के ब्लॉग से कोई भी आर्टिकल कॉपी करते हैं और अगर अपनी website या ब्लॉग या फिर यूट्यूब चैनल कहीं पर भी उसे पोस्ट करते हैं, तो इस जानकारी का पता लगाना बहुत ही ज़्यादा आसान है कि आपने पर्टिकुलर आर्टिकल को किसी website से कॉपी किया है। बट इस website के माध्यम से आप उसे टोटल कन्वर्ट कर सकते हैं। जो उसकी वर्डिंग है वह आगे पीछे होकर एक बेहतरीन पैराग्राफ जनरेट होता है। अब यह काम कैसे करता है, यहाँ पर आपको simply use speed write now पर क्लिक करना है। यहाँ पर अब आपको टाइप करना है। जैसे कि यहाँ पर हमने अपने यूट्यूब चैनल का जो अबाउट सेक्शन है उसे कॉपी किया है। आपको सिंपली प्रोडक्ट बटन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ अलग तरीके से इस website ने उसे ऑर्गेनाइज किया हुआ है। इसी तरह से यहाँ पर आप देखेंगे हमने ऑरेंज बुक वैल्यू का कुछ टेक्स्ट यहाँ पर कॉपी किया हुआ है, इसे भी हम प्रेडिक्ट करते हैं। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे कि कुछ इस तरह से इसने इसे अरेंज किया है। मतलब आप किसी भी पैराग्राफ को या फिर किसी भी टेक्स्ट को एक नए अंदाज में यहाँ से आप ले सकते हैं। बात करेंगे इस लिस्ट की नेक्स्ट website की, जो कि है लोडिंग डॉट आई ओ। देखिए, अगर आप एक वीडियो क्रिएटर हैं तो यह website आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है।
यहाँ पर आपको मिलेंगे कस्टम एनिमेशन। हालांकि बहुत सारे पॉइंट्स यहाँ पर free भी हैं और बहुत सारे पेड भी हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे, अगर आप चाहते हैं इस लोडिंग के आइकॉन को लेना तो वन क्लिक करके आप इस लोडिंग के आइकॉन को यहाँ पर बना भी सकते हैं। यहाँ से आप उसके कलर को चेंज कर सकते हैं, जो भी आप कलर चाहते हैं। यहाँ से आप कॉर्नर डिज़ाइन कर सकते हैं। फिर अगर आपको इसे सेव करना है तो आप इसे पीएनजी में सेव भी कर सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पर आपको मल्टीपल आइकॉन्स मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको सेटिंग का आइकॉन मिल जाता है। तो इनसे होगा क्या कि आप अपनी वीडियो को और ज़्यादा क्रिएटिव बना सकते हैं। नीचे अगर आप आएंगे तो यहाँ पर आपको पैटर्न मिलेंगे, बैकग्राउंड मिलेंगे, टेक्स्ट मिलेंगे। जैसे कि आप अपनी वीडियो को ग्रीन स्क्रीन पर शूट करते हैं और आप पीछे एक बैकग्राउंड ऐड करना चाहते हैं तो आपको सीधा जाना है पैटर्न पर। यहाँ पर आप चाहें तो आप सर्च भी कर सकते हैं और यहाँ पर कुछ आपको पैटर्न मिल जाते हैं। जैसे कि मुझे पैटर्न को यूज़ करना है तो हम सीधा इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर भी आप देखेंगे कि इस पर्टिकुलर पैटर्न की आपके सामने वीडियो आ चुकी है। यहाँ पर भी आपको वही सारे ऑप्शन मिलते हैं। आप चाहें तो आप कलर को चेंज कर सकते हैं, बैकग्राउंड के कलर को चेंज कर सकते हैं, स्पीड को, स्केल को, और अगर आप इसे सेव करना चाहें तो आप यह भी कर सकते हैं। नीचे आपको आइकॉन की लिस्ट मिल जाती है जो कि एनिमेटेड है। तो अगर आप एक एडिटर हैं और वीडियो को कुछ और क्रिएटिव तरीके से क्रिएट करना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से एक बार आपको लोडिंग डॉट आई ओ को ज़रूर यूज़ करना चाहिए। बात करेंगे हम इस वीडियो के नेक्स्ट website की। देखिए यहाँ पर मैंने आपको new और useful website को बताया, बट एक्चुअल में यह website जो है डिस्कवर डॉट कॉम, इसका यह काम है कि हर बार आपको एक useful website के बारे में बताएगी। यहाँ पर आप देखेंगे take me a useful website, जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक new website ओपन होगी, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, जो कि है स्मॉल पीडीएफ। हम इसे क्लोज करते हैं। अगेन यहाँ से हम एक new website को ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे फाइवर डॉट कॉम, मतलब जितने बार भी आप इस website पर क्लिक करेंगे तो आपको एक new useful website मिलेगी। तो है ना यह एक बेहतरीन useful website. बात करेंगे यहाँ पर हम अपनी new website की, जो कि है डाफोन डॉट कॉम। देखिए यहाँ पर आपको मिलेंगे बहुत ही स्टाइलिश फ़ॉन्ट। आप इन्हें फोटोशॉप पर आसानी से यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने सिस्टम में आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। देखिए फ़ॉन्ट को डाउनलोड करने की हज़ारों वेबसाइट्स हैं, बट यहाँ पर आपको सिलेक्टेड फ़ॉन्ट्स मिलेंगे जो कि आज की डेट में बहुत ही ज़्यादा ट्रेंड पर हैं या बहुत ही ज़्यादा यूनिक हैं। वन क्लिक करके आप इन फ़ॉन्ट को यूज़ भी कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम इस फ़ॉन्ट को ओपन करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कुछ इस तरह से आपको इसका आउटपुट देखने मिलता है। मतलब एक्चुअल में किस किस तरीके से आप इस फ़ॉन्ट को और यूज़ कर सकते हैं। बात करेंगे इस लिस्ट की हमारी नेक्स्ट website की, जो कि है आंसर सीक्रेट्स डॉट कॉम। website बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। यहाँ पर आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको यहाँ पर टॉपिक को सर्च करना है। जैसे कि यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ मेक मनी online.
कंट्री सेलेक्ट करना है तो यहाँ पर हम इंडिया सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से आप लैंग्वेज को भी सिलेक्ट कर सकते हैं और सिंपली यहाँ पर हम सर्च बटन पर क्लिक करेंगे। अब देखिए आपके पास टॉपिक का भरमार होगा पर्टिकुलर एक कीवर्ड से। यहाँ पर आप देखेंगे हमने सर्च किया है मेक मनी ऑनलाइन। अब यहाँ पर आप देखेंगे मोस्ट कॉमन क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि can I make hundred dollar a day online, how can I make thousand dollar fast. तो इस तरह से यहाँ पर आपके सामने are, can I, can, how do, how, should I, multiple term को यूज करके यहाँ पर आपके सामने क्वेश्चंस आते हैं। फिर उन क्वेश्चन की आप चाहें तो आप वीडियोस को बना सकते हैं, अपने ब्लॉग या फिर website के लिए आर्टिकल्स को लिख सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं। यह website आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं। बात करेंगे इसके बाद हम इस लिस्ट की नेक्स्ट और लास्ट website की, जो कि है नेम चेकर डॉट कॉम। देखिए फेसबुक ने रिसेंटली अपनी पेरेंट कंपनी का नेम मेटा किया है। आपने अगर फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सअप को यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको मेटा शो हो रहा है, बट आपको जानकारी है कि फेसबुक पर मेटा का जो यूआरएल है वह ऑलरेडी कोई कंपनी ले चुकी है। अब यह website आपकी मदद करेगी पर्टिकुलर जो सोशल मीडिया है, अगर हम डोमेन या यूट्यूब या फेसबुक किसी भी की बात करें तो यहाँ से आप उसे चेक कर सकते हैं कि वह अवेलेबल है या नहीं। मैं सर्च करता हूँ यहाँ पर cyber Baba, हम इसे सर्च करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे सारे ही प्लेटफॉर्म पर चेकिंग स्टार्ट हो चुकी है, जैसे कि डॉट कॉम अवेलेबल नहीं है, फेसबुक पर भी अवेलेबल नहीं है, ट्विटर पर भी अवेलेबल नहीं है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो अवेलेबल है वह है डॉट ओ आर जी, यहाँ पर मीटअप पर अवेलेबल है, कैश ऐप पर अवेलेबल है। तो इस तरह से आप यह चेक कर सकते हैं कि वह पर्टिकुलर यूआरएल किस किस प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल है या नहीं। फिलहाल के लिए इस वीडियो को हम यहीं पर समाप्त करते हैं। अगर आपने हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आपको लिंक दिया है, वहां पर भी हम शॉर्ट वीडियो को क्रिएट कर रहे हैं, जाकर हमें फॉलो करें। आपसे एक नए वीडियो में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए हैशटैग cyber Baba.